नमस्कार दोस्तों, मेरे नए व्लॉग में आपका फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी जगह ले आया हूँ जो देखने में बहुत सुंदर है और पूरी दुनिया की सबसे गहरी बावड़ी है। उस बावड़ी के चलते हैं अंदर, और अंदर जैसे अपन चलेंगे तो यहाँ पे टिकट बाहर से लेना पड़ता है और यहाँ पे टिकट चेक होता है। जैसे ही टिकट चेक होगा तो ये भाई साहब टिकट चेक कर रहे हैं। टिकट चेक करने के बाद अपन इसके अंदर चलेंगे और अंदर चलने के बाद में देखेंगे कि यहाँ की क्या प्रतिभा है। और इसके बारे में जो ये बावड़ी बसी हुई है वो है अपने जयपुर आगरा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच इक्कीस पर स्थित दौसा जिले का हृदय कहे जाने वाली सिकंदरा कस्बे से उत्तर की ओर कुछ ही किलोमीटर की दूरी पर स्थित है आभानेरी गांव। पुरातत्व विभाग को प्राप्त अवशेषों से ज्ञात जानकारी के अनुसार आभानेरी गांव 3000 वर्ष से भी अधिक पुराना हो सकता है। इसी गांव में स्थित यह चांद बावड़ी आभानेरी गांव का शुरुआती नाम आभा नगरी था, जिसका मतलब होता है चमकदार नगर। कालांतर में इसका नाम परिवर्तन कर आभानेरी कर दिया गया था। जैसा कि दोस्तों मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, आभानेरी बावड़ी कला, संस्कृति, इतिहास एवं पर्यटन क्षेत्रों की बात की जाए तो भारत भूमि का मुकाबला तो दूर, कोई आसपास भी खड़ा हुआ नजर नहीं आता। अतिथि देवो भव सभ्यता वाले हमारे देश में कदम कदम पर ऐतिहासिक स्थल, विजय स्तंभ, महल, मीनारें, बावड़ियाँ, हर स्थल से जुड़ी पौराणिक गाथा, हर एक स्थान का धार्मिक महत्व आदि देखने या सुनने में आता है। यह चांद बावड़ी नवीं शताब्दी में निर्मित इस बावड़ी का निर्माण गुर्जर प्रतिहार वंश के राजा मिहिर भोज, जिन्हें की चांद नाम से भी जाना जाता था, उसका निर्माण इसने करवाया था। यह बावड़ी दुनिया की सबसे गहरी बावड़ी है, लगभग 35 मीटर चौड़ी तथा इस बावड़ी में ऊपर से नीचे तक पक्की सीढ़ियाँ बनी हुई है, जिससे पानी का स्तर चाहे कितना भी हो आसानी से भरा जा सकता है। तेरह मंजिला यह बावड़ी 100 फीट से भी ज़्यादा गहरी है, जिसमें भूल भुलैया के रूप में 3500 सीढ़ियाँ, लगभग 3500 सीढ़ियाँ है। इसके ठीक सामने प्रसिद्ध हर्षित हर्षद माता का मंदिर है। बावड़ी निर्माण से संबंधित जैसे कि इस बावड़ी का निर्माण भूत प्रेतों द्वारा किया गया हो। इसे इतना गहरा इसलिए बनाया गया कि इसमें यदि कोई वस्तु गिर भी जाए तो उसे वापस पाना असंभव है, जैसा कि आप इस बावड़ी में देख पा रहे हैं। यह चांद बावड़ी चांदनी रात में एकदम दूधिया सफ़ेद रंग की तरह दिखाई देने वाली यह बावड़ी अंधेरे उजाले बावड़ी नाम से भी प्रसिद्ध है। तीन मंजिला इस बावड़ी में नृत्य कक्ष व गुप्त सुरंग बनी हुई है। साथ ही इसके ऊपरी भाग में बना हुआ परिवर्ती कालीन मंडप इस बावड़ी के काफ़ी समय तक उपयोग के लिए जाने के परिणाम देता है। इसकी यह यह तक जाने के लिए तेरह सोपान तथा लगभग तेरह सौ सीढ़ियाँ बनाई गई है।
चाँद बावड़ी की सुरंग के बारे में ऐसा सुनने में आता है कि इसका उपयोग युद्ध या अन्य आपातकालीन परिस्थितियों के समय राजा या सैनिकों द्वारा किया जाता था। लगभग पाँच छः वर्ष पूर्व इस बावड़ी की खुदाई एवं जीर्णोद्धार में भी एक शिलालेख मिला, जिसमें कि चाँद का उल्लेख मिलता है। बताया जाता है कि मोहम्मद गजनवी ने इस मंदिर के परिसर में तोड़फोड़ की तथा मूर्तियों को भी क्षतिग्रस्त किया, जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे हैं। यहाँ पे लगभग हर एक मूर्ति खंडित है और इसके बाद में अठारह अठारहवीं सदी में जयपुर महाराजा ने इसका जीर्णोद्धार करवाया था। आपको जो भी ये मूर्तियां दिख रही हैं, लगभग पूरी मूर्ति खंडित बनाई हुई है और इस बावड़ी के जस्ट सामने ही एक आप अपन जो पीछे चलते हैं उसके पास में एक वीर हनुमान जी का मंदिर बना हुआ है, जहाँ पे ये पंडित जी महाराज रहते हैं और आने जाने वाले के लिए बहुत ही अच्छा मंदिर है और यहाँ पे ये पूजा पाठ करवाने के लिए बांधते हैं। और जैसे ही अपन इस बावड़ी से बाहर निकलते हैं तो बाहर के सामने एक ये मंदिर बना हुआ है और मंदिर में सीमेंट और कंक्रीट का यूज़ नहीं किया गया है, बिल्कुल पत्थर का बना हुआ है। तो दोस्तों आज का व्लॉग आपको बहुत अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक।